बॉट मॉर्णिंग बच्चों आज हम पढ़ेंगे नेस्ट टॉपिक फर्स्ट ट्रेड बॉक्स फर्स्ट ट्रेड बॉक्स तुबी एबल तुउज वोट यूज वोट यूज वाव लट आपको मैंने पीछे स्नेक बाइट बॉन अनिमल वाइट बॉन से बाइट इन सब के बारे में बताया है आप उनसे कुछ सीखे हो तो आप उन्हें प्राथमी कुपचार के लिए आप कुछ और इसी a few things ready at home and in a classroom. आपको क्या करना है ऐसी चीजों को इखटा करना है, कुछ ऐसी things हैं जिनको आपको घर पर भी इखटा करना है और अपने classroom में भी we get together with your classmate. अपने जो सहपाटी हैं उनके साथ मिलकर make a first aid box और एक first aid box तयार करना है. As a activity आपको एक first aid box घर पे भी तयार करना है और एक school में भी for your class make another one and home और एक घर पर. तो ये बच्चे activity है आपको जो भी आज मैं बता रही हूँ first aid box में क्या क्या होता है तो आप उसे अपने घर पे ready करेंगे. उसमें क्या क्या चीज़े चाहिए उनके बार में पढ़ेंगे. Use any clean box with a lid. अब हमको एक clean box चाहिए उसके लिए. एक साफ सुस्रा box चाहिए जिसकी lid होनी चाहिए. जिसका ढखकन होना चाहिए. Your first aid box should have bandage. उसमें क्या होना चाहिए? एक bandage होना चाहिए. Antiseptic lotion होना चाहिए. जो घाओ को साफ करते हैं. जैसे टिटोल हो गया, सैवलोन हो गया. An antiseptic ornament. और एक कैसा tube होना चाहिए? Ornament जो घाओ पे लगाया जासके. Calamine lotion होना चाहिए. Baking, soda, stilights, cotton और gauze, bandage, striking tape, sticking tape and चिपकाने के लिए tape, scissor, canchi, twizzer and some clean clothes. और थोड़ा सा कपड़ा, जो साफ सुथा कपड़ा हो. ये आपको सारी चीज़े first aid box के लिए चाहिए. क्या के चाहिए बच्चिये? Antiseptic lotion होना चाहिए, bandage होना चाहिए, पट्टी होना चाहिए, सीजर होना चाहिए, baking soda, cotton होना चाहिए और थोड़ा सा साफ सुथा कपड़ा, ये आपके पास होना चाहिए. उसके बाद आपने ये first aid box तैयार कर लिया, उसके बाद आप क्या करेंगे? Make a list of four numbers of few people you can call for help when you are alone at home. अब एक list तैयार करनी है ऐसे लोगों की जो आपकी मदद कर सके, जो आपकी help कर सके कब जब आप घर पर अकेले हो, जब आप घर पर अकेले हो, तो ऐसे लोगों की एक list तैयार करनी है, जिनको आप help के लिए phone कर सके. Stick this list on inside of the cover of your first aid box. अब इसको कहां चिपकाना है बच्चे? First aid box के जो उपर आपका, जो उसका धक्कन होता है, उसके उपर उसे चिपकाना है. You can also write the phone number of the local police station and some hospital nearby. और एक तो आपको जो आपके help करने वाले हों, उनके नमबर और किसका? Local police station का और एक दो hospital का, जो बिल्कुल आपके घर के पास हो, उनके नमबर को उस first aid box के उपर, कहां पर चिपकाना है? First aid box के उपर चिपकाना है. जब भी आपको मदद की जरूरत हो, तो आपको नमबर नहीं ढूँनना पड़े, वो एकदम से आपके box के चिपके हुए हो, और आप उन्हें देख कर कॉल कर सकें. ये पिक्चर में आप देखिए, सारा ये पट्टी, बैंडेज, ये आपको सीजर, ट्विजर, ट्यूप, लोशन, कैलमाइड लोशन, ये सारा कस दिया हुआ है, ये फस्टर बॉक्स आप घर पर रैडी करेंगे, और फिक्च का स्कूल में भेजेंगे.